दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं दुनिया के एक बहुत ही नामी और खतरनाक ग्रे हैट हैकर के बारे में, जो महज 15 साल का था जब उसने पहली चीज ऐसी की थी, इस पूरी दुनिया में हिला के रख दिया था। मैं बात कर रहा हूं जोनाथन जोसेफ जेम्स के बारे में। बहुत लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे कि ये कौन था, वो अब नहीं है। 1983 दिसंबर में जन्म हुआ था फ्लोरिडा में जोनाथन का। जोनाथन को बचपन से ही कंप्यूटर्स का बहुत शौक था और आपको पता होगा कि 80 के दशक और 90 के दशक में कंप्यूटर शुरुआत में आ ही रहे थे, तो कंप्यूटर्स इतने पॉपुलर नहीं हुआ करते थे। उस वक्त में भी जोनाथन जोसेफ, जोसेफ जो था, उसके घर वाले उसको जोसेफ बोलते थे, वैसे उसको jonathan james बोलते थे। तो जोनाथन का बहुत इंटरेस्ट था यार कंप्यूटर में। शुरुआत में ही एम एस डॉस वगैरह, कंप्यूटर में इधर उधर प्लग लगाना, ये सब करना, उसका बहुत ज़्यादा शौक था। पहले पेरेंट्स को बहुत अच्छा लगता था कि चलो हमारा बच्चा किसी चीज़ में इंटरेस्ट दिखा रहा है, कंप्यूटर्स में इंटरेस्ट दिखा रहा है। और कंप्यूटर को उस जमाने में फ्यूचर माना जाता था, भविष्य माना जाता था। अगर कोई कंप्यूटर सीखता था तो उसको ये बोलते थे कि यार ये तो भाई भविष्य का बच्चा है, मतलब भविष्य में चलकर ये बहुत नाम कमाएगा। लेकिन उसका फिर इंट्रोडक्शन हुआ HACKING से, और HACKING भी कोई अच्छी HACKING नहीं, grey hat hacking. Grey hat hacking आपको पता होगा कि जो प्रॉपरली मॉनेटरी गेन के लिए भी नहीं की जाती, जो कि सिर्फ मजाक के लिए, हंसी के लिए और ऐसे ही मज़े के लिए की जाती है। ये इलीगल तो होती है, लेकिन इसका पूरे तरीके से वो उद्देश्य नहीं होता जो एक ब्लैक हैट हैकर का होता है। ब्लैक हैट हैकर का उद्देश्य तबाही मचाना, पैसा लूटना और बहुत गलत चीज़ें होती हैं जो हमें समाज में नहीं करनी चाहिए। तो jonathan james 15 साल का था जब उसने नासा को हैक कर दिया। नासा को इस प्रकार हैक कर दिया कि भाई वो 3 हफ्ते तक उन्हें अपना सिस्टम बंद करना पड़ा। मतलब एक 15 साल के बच्चे की वजह से नासा ने 3 हफ्ते तक अपने सिस्टम को बंद कर दिया, यह देखने के लिए कि सिस्टम में ब्रीच हुई कहां से, ऐसा क्या घुस गया हमारे सिस्टम में जो हमारे डेटा को उड़ा रहा। उसने बहुत सारे वर्कर्स के डेटा को पढ़ना शुरू कर दिया इतनी कम उम्र में, क्योंकि इसको कंप्यूटर के बारे में इतनी नॉलेज हो चुकी थी। उसके ज्यादा दोस्त नहीं बने थे उस वक्त में और वो सिर्फ कंप्यूटर ही चलाया करता था और कंप्यूटर ही उसकी दुनिया थी। तो 15 साल में जब वो हुआ और 16 साल का जैसे जैसे वो होता गया, उसने बहुत सारे स्कूल के रिकॉर्ड निकालना और ये छोटी छोटी चीजें उसने करना शुरू कर दिया। जो सबसे बड़ा अटैक उसने किया था वो था नासा के ऊपर, और वो, वो सिस्टम था जो कि physical temperature, ISS, international space station के टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी को जो कंट्रोल करने वाला सिस्टम था, उस सॉफ्टवेयर को उसने हासिल कर लिया था और उसी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके वो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के डेटा को पढ़ रहा था। जबकि एक बच्चे को ये नहीं करना चाहिए, और बच्चे को क्या, ये तो किसी को भी नहीं करना चाहिए। आपको किसी के डेटा को आप कैसे नहीं पढ़ सकते अनऑथराइज्ड तरीके से, तो बिल्कुल भी नहीं। बाद में जब वो इस तरह की चीजें कंटिन्यू करता रहा तो उसके नाम का वारंट हो गया।
अब क्योंकि वो 18 साल का नहीं था तो उसे जेल में नहीं डाला जा सकता था, लेकिन उसको सुधार गृह भेजा जा सकता था। ये एक तरह की जेल जैसी होती है जहां पर बहुत सारे, एक बोर्डिंग स्कूल जैसा होता है जहां बच्चों को रखा जाता है और उन्हें सुधारा जाता है। तो माँ बाप से तो आप वैसे ही दूर हो जाते हो और वहां घर जैसा आराम आपको बिल्कुल नहीं मिलता। लेकिन किसी तरीके से उसने माफी माफी मांग के या जैसे भी करके उसको हाउस अरेस्ट दिया गया। हाउस अरेस्ट मतलब उसको स्पेशली ये निर्देश दिए गए कि आप घर में रहोगे, कमरे में रहोगे, बंद रहोगे, हर महीने आपको डिफेंस डिपार्टमेंट, क्योंकि उन्होंने, उसने अमेरिका के डिफेंस डिपार्टमेंट में भी अपनी वो लगा दी थी, सेंध लगा दी थी भाई। डिफेंस डिपार्टमेंट में से डेटा निकाल रहा था वो। एक 15 साल 16 साल का बच्चा डिफेंस डिपार्टमेंट से क्यों डेटा निकाल रहा है, उसको क्या जरूरत है, ये बहुत गलत काम है। तो उसने ऐसा किया, उसने नासा के सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल करके इस तरह के काम किए। और नासा को भाई 3 हफ्ते बंद रहना कंप्यूटर नासा के बहुत बड़ी बात होती है। 15 साल का बच्चा इस तरह के काम कर सकता है तो सोचो जब वो बड़ा हो जाएगा तो वो क्या कर सकता है। लेकिन वही बात है कि jonathan james ने अपनी नॉलेज का गलत इस्तेमाल किया और इसीलिए उसे 7 महीने तक कंप्यूटर से दूर रहने के निर्देश मिले। वो घर में रहेगा, अंदर रहेगा, हर महीने अपॉलोजी का लेटर लिखेगा डिफेंस डिपार्टमेंट को और नासा को कि मैं इस तरह की काम दोबारा नहीं करूंगा, क्योंकि ये पहला क्राइम था ऐसा अमेरिका में जो एक बच्चे ने किया था साइबर क्राइम। तो कोई पुख्ता कोई ऐसी सजा वजा नहीं थी, तो जैसे भी जो भी निकल पाया उसको सजा दी गई। उसको 7 महीने तक कंप्यूटर से और इन सब से दूर रहने की मनाही दी। उसके बाद उसने वायलेट कर दिया उसको, वो कंप्यूटर पर चला गया और उसके बाद उसे सुधार गृह भेज दिया गया कि भाई अब तुम घर में तुम्हारी बात नहीं बनेगी, तुम नहीं सुधर रहे हो, अब तुम सुधार गृह जाओ। बाद में वहां पर उसने थोड़ी सी सजा अपनी काटी क्योंकि वो माइनर था, उसको बाहर निकाल दिया गया, वो बाहर निकल गया। बाद में टी जे एक्स रिटेल शॉप्स और जो भी मॉल्स होते थे वहां एक बहुत बड़ा डेटा ब्रीच हुआ। अब jonathan james के दोस्त बन चुके थे और वो जो दोस्त थे वो एक बहुत बड़े HACKING ग्रुप में काम करते थे और उसमें जो HACKING ग्रुप में काम करने वाले कुछ लोग थे वो jonathan james के दोस्त थे। तो जब वो डेटा ब्रीच हुआ तो इल्जाम उस ग्रुप पर आया और उस ग्रुप से एफिलिएटेड जो भी लोग थे या जो भी कनेक्टेड थे उन सब के नाम पर अरेस्ट वारंट आ गया। अब jonathan james काफी बड़ा हो गया था, उसको अरेस्ट किया जा सकता था। जब उसे ये पता चला तो उसने ये बहुत बोलने की कोशिश की कि ये मैंने नहीं किया है, इसका कोई मुझसे संबंध नहीं है, उन लोगों ने अलग किया है, लेकिन नाम उस चीज़ से जुड़ चुका था। और उसका ये माना था jonathan james का कि भाई ये जो न्याय प्रणाली है और ये भी जो ये हमारा न्याय करने का जो भी सिस्टम है ये मुझे नहीं बचा पाएगा, मैं लपेटे में आ ही जाऊंगा और मेरे पास और कोई तरीका नहीं है ये बताने का कि मैं निर्दोष हूं और इस डेटा ब्रीच में या इतने सारे कस्टमर्स के जो डेटा उड़ाया गया है उसमें मेरा कोई हाथ नहीं है। और अपने ही बाथरूम में उसने गोली मारकर अपना, अपनी जान दे दी। तो आप देख सकते हो कि कितना टैलेंटेड बच्चा जो 80 और 90 के दशक में इतने बड़े-बड़े काम कर सकता था, उसको सुसाइड करके मरना पड़ा। सुसाइड किसी को नहीं करना चाहिए, लेकिन आप देख सकते हैं कि वो किस कगार पर आ गया। अगर वो एक अच्छा रास्ता चुनता, अपने नॉलेज का इस्तेमाल करके नासा के लिए कोई नया सिस्टम बनाता जिससे उसके सिस्टम और सिक्योर हो सकते थे, डिफेंस डिपार्टमेंट के लिए कोई नई चीज़ बना के देता, कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर या कोई ऐसा कोड देता जिससे जो अमेरिका है वो बहुत सशक्त हो सकता था। लेकिन उसने गलत राह चुनी, और गलत राह तो चुनी और शायद वो सुधरना भी चाहता था, लेकिन उसका जो संबंध कुछ ऐसे लोगों से था जिसमें वो आ गया। अब फिर उसके दिमाग में क्या हुआ, उसको ये लगा कि अब मैं नहीं बच पाऊंगा, मुझे शायद पूरी ज़िंदगी जेल में बितानी पड़ेगी। उसने ये नोट में भी लिखा था और उसने अपनी जान ले ली। तो ये कहानी थी एक बहुत छोटे पंद्रह साल के बच्चे की जो इथिकल HACKING में बहुत तेज़ था सत अस्सी और नब्बे के दौरान। और और ये जो चीज़ हुई, जो सुसाइड ये जो हुआ, ये 2007 में हुआ था जब उसकी उम्र 24 साल थी। तो जब मरने के वक्त पे उसकी काफ़ी उम्र थी, काफ़ी सयाना था वो, लेकिन कुछ इस तरह की चीज़ उसके साथ हो गई कि उसको जान देनी पड़ी। मैं ऐसे बहुत सारे हैकर्स के बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, gary macknin के बारे में और बहुत सारे हैकर्स के बारे में, मैथमेटिशियंस के बारे में, निकोला टेस्ला साइंटिस्ट के बारे में, बड़े बड़े बिजनेसमैन इलोन मस्क के, मतलब अलग अलग लोगों के बारे में बता चुका हूँ। और ये था tech people का एक नया एपिसोड जो अभी आपने देखा। tech people मेरी एक ऐसी सीरीज़ है जहां पर मैं ऐसे लोगों पर ज़्यादा बात करता हूं जो टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए हैं, जिन्होंने टेक्नोलॉजी में कुछ ना कुछ किया है। तो इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है आपका, HACKING में इंटरेस्ट है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस दुनिया में कितने प्रकार के हैकर होते हैं और सबसे खतरनाक ग्रे हैट हैकर सबसे कम उम्र का कौन था। अब आप जानते हैं jonathan james. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और इससे आपको कुछ सीखने को मिला तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप इथिकल HACKING सीखना चाहते हैं, इथिकल HACKING एक लीगल प्रोफेशन होता है, ये किसी भी तौर से इलीगल नहीं होता है। ये वो लोग होते हैं जो अपनी स्किल्स का इस्तेमाल करके अच्छे काम करते हैं, बुरे काम नहीं। वो कंपनियों के सॉफ्टवेयर को मजबूत बनाते हैं, सिस्टम्स में जो कमजोरियां हैं उसको पैच करते हैं और इस दुनिया को एक बेहतर जगह बनाते हैं रहने लायक, जहां पर बुरे हैकर्स आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ऐसे लोगों की डिमांड हर जगह होती है और ये बहुत अच्छा होता है। सरकार में भी, पुलिस में भी, हर जगह पर ये लोग पाए जाते हैं। बहुत ही रेप्यूटेड ये एक पोस्ट होती है, पोजीशन होती है। तो अगर आप इथिकल HACKING की शुरुआत करना चाहते हैं तो आसान भाषा में, hindi लैंग्वेज में मैं आपको ये सिखा सकता हूँ। डिस्क्रिप्शन चेक करें, टू नाइंटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आपको जानकारी दे देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को प्रेस करें और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.